Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। दोस्तों आज हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं Microsoft Office को लेकर के। Microsoft Office आखिर होता क्या है। दोस्तों हम लोग जानते हैं बहुत सारे ऑफिस के आपको सॉफ्टवेयर जो है वो मार्केट में देखने को मिलते हैं। जैसे जिसमें सबसे जो कॉमन है वो हम लोग कौन सा देखते हैं, Microsoft Office. इसके अलावा दोस्तों आपके पास जो है वो लिब्रे ऑफिस है, या फिर आपके पास ओपन ऑफिस है, या आपके पास अपाचे ऑफिस है। बहुत सारे आपके पास अलग-अलग टाइप के सॉफ्टवेयर्स आपको मिलते हैं जिनके थ्रू आप अपने ऑफिशियल जो टास्क है, आपके ऑफिस के जो काम है वो हम लोग यहाँ हैंडल करते हैं। दोस्तों सबसे ज्यादा यूज आने वाला जो अपने पास सॉफ्टवेयर है वो हम लोग कौन सा देखते हैं यहाँ पर, Microsoft Office. Microsoft Office नाम से ही पता चल रहा होगा आपको कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया है। एक ऐसा आपके पास एक पीसी पैकेज है, एक ऐसा आपके पास सॉफ्टवेयर है जिसमें बहुत सारे आपको अलग-अलग सॉफ्टवेयर्स मिलते हैं, या कह सकते हैं इसमें बहुत सारे आपको टूल्स मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं कह सकता हूं कि इसमें जो सबसे कॉमन आपके पास जो टूल होते हैं, ठीक है, जिसका नाम है आपके पास जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट का वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, एक्सेस, या इसके अलावा भी कुछ और टूल्स होते हैं। लेकिन दोस्तों ये जो नाम है जैसे वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट या एक्सेस, ये ऐसे टूल है जो फ्रिक्वेंटली हमें यूज करते रहने पड़ते हैं। तो इन सभी को हम लोग यहाँ देखेंगे कि आखिर ये टूल क्या-क्या काम करते हैं। और अपने अगले वीडियो में दोस्तों मैं आपके लिए जो लेकर के आऊंगा वो होंगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को कैसे हम लोग यूज करते हैं प्रोफेशनली मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। हर एक टॉपिक को बहुत ईजी तरीके से मैं आपको बताने वाला हूं। मैं जानता हूं कि आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट या Microsoft Office आपको बहुत अच्छे से आता भी होगा, लेकिन दोस्तों फिर भी उसमें बहुत सारे ऐसे ट्रिक्स हैं, बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो शायद हम लोग यूज नहीं करते। तो ये सारी चीजें मैं आपको आगे अपने जो दूसरे वीडियोस में बनाऊंगा उसमें आपको बताने वाला हूं। आज हम लोग बात करते हैं यहाँ पर कि आखिर Microsoft Office आपके पास क्या है, MS Office आपके पास क्या कुछ है। दोस्तों MS Office जो है वो आपके पास क्या है, सेट ऑफ computer एप्लीकेशन। इसके अंदर बहुत सारे आपको सॉफ्टवेयर्स मिलते हैं, अलग-अलग सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस आपको, या कह सकते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स आपको मिलते हैं, ठीक है। Mainly used for business, generally हम लोग इसको बिजनेस के लिए यूज करते हैं और अपन कह सकते हैं कि ऑफिस पर्पस के लिए हम लोग इसको यूज में लेते हैं। हालांकि इन दिनों में दोस्तों हम लोग अपने घरों में भी जब हम लोग कुछ काम करते हैं, कुछ नोट्स बनाने होते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को यूज करते हैं। कुछ अपने डेटा को स्टोर करना होता है तो दोस्तों हम लोग टेबुलर फॉर्मेट के लिए यहाँ पर यूज कर लेते हैं अपने एक्सेल को। कई बार हमें अपने कुछ कंटेंट को अपने स्कूल्स में प्रेजेंट करना होता है तो हम क्या करते हैं, पावर पॉइंट को यूज कर लेते हैं। तो जरूरी नहीं है कि ये केवल ऑफिस या बिजनेस के लिए हो। आज इसका जो यूज है दोस्तों वो हम लोग हर जगह देख रहे हैं, इवन कि हम हमारे घर में एजुकेशन के लिए, अपने कंटेंट्स के लिए भी हम लोग इसको यूज करते ही करते हैं। तो हम लोग कह सकते हैं दोस्तों कि फर्स्ट इंट्रोड्यूस इन 1990s, ठीक है दोस्तों 1990 के अंदर जो है वो ms office को इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है, और ये जो इंट्रोड्यूस किया गया है वो बेसिकली दोस्तों आपके पास जो है विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए किया गया है, साथ साथ में ये आपके पास मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए भी यूज किया गया है। इनफैक्ट पहले दोस्तों ये आपके पास मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए अवेलेबल हुआ है और उसके बाद में इसने अपना विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम स्टार्ट किया था Microsoft Office ने, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने। तो दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट ने अपना जो सॉफ्टवेयर बनाया था वो बनाया था मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए। फिर उसने अपना खुद का एक ऑपरेटिंग सिस्टम बना लिया जिसका नाम विंडोज है, और फिर उसने अपने सॉफ्टवेयर को विंडोज के लिए भी अवेलेबल करवा दिया। आई थिंक आपको ये समझ में आ गया होगा दोस्तों कि इस ऑपरेटिंग सिस्टम, इस जो सॉफ्टवेयर को अगर जैसे अपन कह सकते हैं कि ms office जो है वो आप विंडोज पर भी चला सकते हैं और मैक ऑपरेटिंग सिस्टम पर भी चला सकते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं कुछ कॉमन चीजों को लेकर के। सबसे पहले हम बात करते हैं वर्जन को लेकर के, आखिर कौन-कौन से वर्जन होते हैं। देखिए आप लोग जानते हैं वर्जन क्या होते हैं। जैसे आप अपने मोबाइल में कुछ सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, एक टाइम के बाद दोस्तों उसका एक अपडेट आपको वर्जन मिल जाता है। हो सकता है आप एंड्रॉयड चला रहे हैं, हो सकता है आप मैक चला रहे हैं, हो सकता है आप अपने computer में भी अलग-अलग जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स होते हैं, जैसे अगर आप विंडोज़ भी चला रहे हैं तो आप अच्छे से जानते हैं कि पहले जो है विंडोज़ 95 चला करता था, 98 आया, फिर आपके पास एक्सपी आ गया, फिर उसके बाद विस्टा आ गया। इसी तरीके से आप आगे चलते हुए आए और आज आपके पास जो है लगभग शायद विंडोज़ आपके पास 10 होगा या विंडोज़ 11 जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है वो भी आप यहाँ पर यूज़ करते होंगे। तो ऐसे ही दोस्तों यहाँ पर जैसे मैं कह रहा हूँ विंडोज के वर्जन अपने पास अलग-अलग आ रहे हैं, तो यहाँ पर अपने पास ऑफिस के भी कुछ वर्जन है जो अपडेट होते ही रहते हैं। या अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों जो कॉमन है अपने पास है, हालांकि इससे पहले अपने पास 95, 98 ये भी अपने पास अवेलेबल थे, लेकिन मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रहा हूँ 2000 से। अपने पास जो ऑफिस आया दोस्तों ms office 2000, इस नाम से आपको एक ऑफिस पैकेज मिला था ms office 2000। इसमें बहुत अच्छे फीचर्स थे, हालांकि कह सकता हूं ये बहुत पॉपुलर आपके पास सॉफ्टवेयर रहा है। इसके बाद में अगर हम चले तो इसमें कुछ नई नई चीजें ऐड की गई और दोस्तों आपके पास ms office आ गया, आपके पास ms office XP। ठीक है, याद रखिएगा आपके पास जो है, आपके पास क्या आया 2000, उसके बाद क्या आ गया आपके पास XP। उसके बाद दोस्तों आपके पास आया 2003, 2003 यानी कि ms office 2003। देखिए दोस्तों 2003 और 2007 के अंदर जो 2003 है और 2007 है, इसके बाद से इसके अंदर बहुत सारे डिफरेंसेस हैं और इसके पहले वालों में अलग डिफरेंसेस हैं। यहाँ पर हम लोग जैसे वर्ड को, एक्सेल को, पावर पॉइंट को जब यूज करते थे तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो है वो मिलता था मेन्यू।
ठीक है, यहाँ हम लोग क्या देखते थे, मेन्यूज देखते थे, जबकि यहाँ पर दोस्तों आपको सारे के सारे क्या मिलते हैं, टैब। यहाँ आप टैब देखते हैं, वहां आपके पास क्या थे, मेन्यूज थे। तो 2003 के बाद आया आपके पास 2007 का वर्जन, 7 के बाद आपके पास आया 10। ठीक है, 10 हालांकि इतना ज्यादा सक्सेस नहीं हो पाया, कुछ इसमें इश्यूज थे। उसके बाद दोस्तों 10 का अपडेटेड वर्जन मिला अपन को 13, 13 के बाद आपके पास है 16 आया है, 16 के बाद आपके पास 19 आया है। तो ये सारे के सारे आपके पास अलग-अलग वर्जन है, आप इनमें से किसी को भी यूज कर सकते हैं। इनफैक्ट इनको भी कर सकते हैं, इनको भी कर सकते हैं। इन दिनों में आप अगर डाउनलोड भी करते हैं तो शायद दोस्तों आपको 13, 16 या 19 आपको मिल जाएगा। आपको एक चीज मैं और बता देता हूं दोस्तों कि ये जो Microsoft Office है ये आपके पास जो है फ्री सॉफ्टवेयर नहीं है, इसके लिए आपको इसको परचेज करना पड़ेगा। हालांकि आपको कुछ फ्री सॉफ्टवेयर, इसके कुछ फ्री फीचर्स आपको मिल सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट भी आपको कहता है कि आप हमसे कुछ ऐसे फीचर्स ले सकते हो, आप यूज कर सकते हो, आपको ठीक लगेगा तो आगे आपको उनको पे करना होगा और उसको आपको परचेज करना पड़ेगा। कुछ लोग दोस्तों पायरेटेड सॉफ्टवेयर्स को भी यूज करते हैं जो इलीगल है, आप लोग जानते हैं, बट अगर आप उसको यूज करते भी हैं तो दोस्तों बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो यहाँ नहीं चलने वाले। तो इसलिए आप याद रखिएगा कि अगर आप कोई सॉफ्टवेयर्स को यूज कर रहे हैं तो उसका पायरेटेड वर्जन नहीं हो। अगर आप इंटरनेट से भी दोस्तों इसको डाउनलोड कहीं से करते हैं, कोई क्रैक वर्जन, कोई पायरेटेड सॉफ्टवेयर अगर आप डाउनलोड कर रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है कि दोस्तों जिस साइट से आप डाउनलोड कर रहे हैं वो Microsoft Office के साथ ऐसे कुछ और कंटेंट उसमें ऐड कर दे, जब आप इंस्टॉल करोगे तो वो साथ में आपके ऐसे कुछ दूसरे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करा दे, जैसे कि कुछ स्पाईवेयर को डलवा दे, जैसे एक टाइप से कह सकते हैं मैलिशियस सॉफ्टवेयर, मालवेयर कह सकते हैं। तो दोस्तों ये सॉफ्टवेयर हमारे computer को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो ऐसा हो सकता है कि आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन जो है वो कहीं और पहुंच जाए, तो इसलिए हो सके तो आप पायरेटेड सॉफ्टवेयर को यूज नहीं करें। तो दोस्तों यहाँ अपने पास कुछ अलग-अलग वर्जन है, आप इसमें से किसी को भी यूज कर सकते हैं। मैं आपको 2000 जो है वो 13 को या 16 को या 19 को यूज करके आगे प्रैक्टिकली सारी चीजें बताऊंगा भी। तो यहाँ हम लोग देख सकते हैं दोस्तों आपके पास अलग-अलग वर्जन है, जैसे ये देख सकते हैं ऑफिस 2000 है, ये ऑफिस एक्स भी मिल गया, ऑफिस 2003 ऐसा था, अभी आपके पास 13 ऐसा है, ऐसे ही दोस्तों 16 है आपके पास, 19 है आपके पास। इन सभी में दोस्तों कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ फीचर्स अलग-अलग है। जब स्टार्ट हुआ तो वर्ड के साथ स्टार्ट हुआ, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट। आगे जाते हुए इसमें एक्सेस को भी ऐड कर दिया गया। धीरे धीरे आगे चलते हुए दोस्तों इसमें और भी कुछ नए नए फीचर्स ऐड होते गए। तो वो सारे फीचर्स क्या है, वो सारे टूल्स क्या है, वो भी हम लोग एक बार यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप ये जो देख रहे हैं, जैसे अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर केवल लिखा है Microsoft Office 2013, लेकिन अगर आप नीचे देखें तो यहाँ आपको लोगो में दिख रहा होगा, ये वर्ड का लोगो हो गया दोस्तों, एक्सेल हो गया, पावर पॉइंट हो गया, आउटलुक हो गया, ठीक है, आपके पास एक्सेस हो गया। तो ऐसे बहुत सारे टूल्स हैं जो आपको मिलते हैं। ये सारे के सारे टूल आपको एक ही सॉफ्टवेयर में मिल, मिल जाते हैं।
तो हम लोग यहाँ पर इंटरनेट से अगर आप डाउनलोड करते हैं, अगर आप परचेस करते हैं दो, दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना होता है, एक ही सॉफ्टवेयर को आपको डाउनलोड करना होता है। क्या नाम है उसका? Microsoft Office. उस ऑफिस में आपको जो है वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट ये सारे के सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। तो आइए दोस्तों कौन कौन से टूल हैं, कौन कौन से पॉपुलर टूल है वो मैं आपको बता देता हूं। तो टूल्स ऑफ ms office है। सबसे पहले आपके पास दोस्तों जो नाम है वो है आपके पास Word, MS Word, Microsoft Word. Microsoft Word क्या होता है दोस्तों, तो ये इस टाइप का एक सॉफ्टवेयर होता है जिसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, अपने नोट्स, अपने ब्रोशर्स, अपने दूसरे जो कंटेंट जिसको अपन कहते हैं डिजिटल डॉक्यूमेंट, वो अपन यहाँ पर बनाते हैं। तो यही मैंने ऐसे कुछ लिखा है कि MS Word is a popular word processing program used mainly for creating documents such as brochures, letters या लर्निंग एक्टिविटीज, क्विज है, टेस्ट है या फिर स्टूडेंट्स होमवर्क असाइनमेंट। तो ये कुछ भी आपको काम करना है तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो दोस्तों, यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को यूज कर सकते हो। हम लोग देखते हैं दोस्तों जब कभी भी कुछ पढ़ाई वगैरह हम लोग कर रहे होते हैं तो हमारे टीचर्स हमको जो नोट्स भेजते हैं वो नोट्स अगर दोस्तों उन्होंने डिजिटली पूरा टाइप किया है तो इसके लिए अगर अपन कहें तो उन्होंने क्या यूज किया होगा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को। ठीक है, आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, मैं वैसे आपको बताऊंगा अभी आगे, हम एक एक टूल्स को बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। सारे टॉपिक्स में आपको बहुत अच्छे से दोस्तों यहाँ समझाने वाला हूँ, बिल्कुल कॉमन लैंग्वेज में मैं आपको बताऊंगा। आप इनको दोस्तों सारे टूल्स को बहुत अच्छे से समझिएगा क्योंकि ये वो टूल्स हैं जो आपको जीरो से हीरो बनाते हैं। इनफैक्ट दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं उनको केवल ये टूल्स जानना ही बहुत उनके लिए इंपॉर्टेंट होता है, पूरा का पूरा अपना कह सकते हैं करियर बन सकता है जिसमें हम लोग केवल वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट को यूज करते हैं। ठीक है, तो इसी टाइप से अगर हम बात करें नेक्स्ट तो अपने पास क्या आता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। माइक्रोसॉफ्ट जो वर्ड है वो किसके लिए काम आता है दोस्तों, सॉफ्टवेयर किस टाइप का है जिसके थ्रू हम लोग अपने लेटर्स, ऐसे नोट्स ये कुछ बनाते हैं। लेकिन एक्सेल जो है इसमें हम लोग जो है इसको एक्सेल को और क्या कहते हैं, स्प्रेडशीट प्रोग्राम भी कहते हैं। तो एक्सेल में दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, अपने जो कंटेंट्स हैं उनको स्टोर करते हैं एक टेबुलर फॉर्मेट में। साथ में हम लोग इसके ऊपर दोस्तों कैलकुलेशंस कर सकते हैं। जैसे कि मैं कहना चाह रहा हूं कि आ, मेरे पास एक क्लास है, उसके कुछ स्टूडेंट्स हैं, उसके साथ उनके नंबर्स हैं और उन नंबर का आ, कुछ टोटल है, कुछ परसेंटेज है, उनकी कुछ ग्रेड है। ये सब कुछ अगर मैं कैलकुलेशन करना चाहता हूं, या आप इस टाइप से कुछ भी जिसके अंदर आपको कोई न्यूमेरिक वैल्यूज का कोई कैलकुलेशंस करना है, कुछ कंटेंट के ऊपर आपको फॉर्मूला लगाना है, कुछ फंक्शंस लगाने हैं, कोई कंडीशन सेट करनी है बेसिकली, तो हम लोग दोस्तों क्या यूज कर सकते हैं यहाँ पर एक्सेल। इसी टाइप से अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई प्रेजेंटेशन बनानी है, जैसे कि ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये जो पीपीटी मैं आपके लिए लेकर के आया हूं, ये मैंने पहले प्रेजेंटेशन के थ्रू बनाई है, पीपीटी के थ्रू बनाई है, बेसिकली पीपीटी ही है। फिर उस पीपीटी को मैंने क्योंकि पैनल में डाला था तो मैं यहाँ पर चाह रहा था कि उसकी पीडीएफ फाइल बनाऊं, तो मैंने पहले पीपीटी बना दी है और उसको सिंपल सा पीडीएफ में कन्वर्ट करके यहाँ पैनल में डाल के आपको डिस्प्ले कर रहा हूँ। मैं चाहता तो इसको मैं कह सकते हैं पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के थ्रू भी समझा सकता था, दोस्तों पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जो है बेसिकली कह सकते हैं कि प्रेजेंटेशन, या इसको सिंपल फॉर्म में हम लोग पीपीटी भी कह देते हैं। तो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन क्या होता है, ये इस टाइप का आपके पास एक सॉफ्टवेयर होता है जिसके अंदर दोस्तों हम अपने सारे के सारे काम किसके थ्रू करते हैं, स्लाइड्स के थ्रू। आप देखते होंगे ना, जैसे कई बार टीवी पे ऐड देखते हैं, आप कई बार कोई बैंक में जाते हैं, कुछ दूसरे ऑफिसेज में जाते हैं, वहां एक टीवी लगी होती है, उसके अंदर उनका एक ऐड चल रहा होता है, आपने देखा होगा। कुछ पर्टिकुलर स्लाइड्स होती है like first second third fourth वो जाती है, वापस फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ वापस जाती है, वापस one first second third fourth, इस टाइप से वो चलती रहती है। तो दोस्तों ये जो स्लाइड्स है आपके पास में, जो ये कंटिन्यू चलती जा रही है, वापस आ रही है, जो लूप लगाया होगा उसमें, तो स्लाइड्स आप कैसे बनाते हैं, किसके थ्रू बनाते हैं, प्रेजेंटेशन आप बनाते हैं पावर पॉइंट के थ्रू। यहाँ पर आप अपने कंटेंट्स को, अपने इमेजेस को, साथ में आप अपने ट्रांजिशंस अप्लाई कर सकते हैं, आप एनिमेशंस लगा सकते हैं। इसके अलावा वो स्लाइड जब चलेगी तब कुछ बोलना चाह रहे हैं आप साथ में, तो उसके लिए आप नैरेटर को यूज कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं जो आप यहाँ अप्लाई करते हैं। दोस्तों मैं आपको फिर कहूंगा, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। हालांकि आप एम एस एक्सेस को भी बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, बट एक्सेस का काम आपका थोड़ा कम पड़ता है। हालांकि मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा। तो वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, इस पे तो आपको बिल्कुल जोर रखना है, ये आपको बहुत अच्छे से समझना है। बाकी आगे के और भी टूल्स हैं, आप चाहें अगर आपका काम पड़ता है तो आप उनको भी सीखिए, अदरवाइज ये तो आप जरूर जानिए। इसी तरीके से दोस्तों नेक्स्ट मैं आपको ये कह सकता हूं, आपके पास आएगा वन नोट। वन नोट में क्या होता है दोस्तों, तो आप यहाँ पर अपने डिजिटल नोटबुक बनाते हैं, आप अपने नोट्स को, अपने हैंड रिटन जो कंटेंट है, नोट्स है, उनको आप स्टोर यहाँ कर सकते हैं, उनको आप यहाँ क्रिएट करते हैं। इसी टाइप से दोस्तों नेक्स्ट अगर अपन देखें तो आपके पास आता है आउटलुक। आउटलुक आपके पास एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू दोस्तों आप लोग जो है ऑनलाइन या ऑफलाइन ईमेल सर्विस को यूज कर सकते हैं। मतलब जनरली दोस्तों जब मैं आपको कहता हूं कि मैं ईमेल आपको सेंड करता हूं तो उसके लिए मेरे को इंटरनेट चलाना जरूरी है, आप समझ सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर मैं आपको ये कहता हूं कि मैं आपको ईमेल भेजूं, दिन भर में अगर मैं 10 ईमेल भेजता हूं तो मैं सेंड कर देता हूं, लेकिन वो सेंड करके मेरे Microsoft Office में ही रह जाए, और जब इंटरनेट कनेक्टिविटी हो तब वो सारी ईमेल्स चली जाए और उस टाइम पे जितनी भी ईमेल्स आई है वो सारी आकर के इसमें स्टोर हो जाए, अपने आप स्टोर हो जाए। मतलब मेरे को मोबाइल में या लैपटॉप में देखने की जरूरत नहीं है, वो मेरे माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक में ऑटोमेटिक आके स्टोर हो जाए। जब इंटरनेट नहीं भी है तो मैं उसको आराम से देख सकूं। तो आउटलुक जो है वो बेसिकली आपके पास ईमेल का एक फीचर है, ईमेल की सर्विसेज मिलती है। इसके अलावा दोस्तों आप चाहते हैं अपनी कोई मीटिंग क्रिएट करना, जैसे अपन कह सकते हैं ना ऑफिस में कई बार हम लोग मीटिंग्स लेते हैं, मीटिंग कब शुरू होगी, कितने बजे खत्म होगी, कौन स्टार्ट करेगा। इसके अलावा दोस्तों कुछ कैलेंडर्स आपको बनाना, इस डेट को मुझे ये काम करना है, टू डू लिस्ट जिसको अपन कहते हैं, तो वो सब भी आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो आउटलुक भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
इसके अलावा दोस्तों हम लोग यहाँ पर बात कर सकते हैं नेक्स्ट वो है आपके पास पब्लिशर्स। तो पब्लिशर्स के अंदर हम लोग जो है वो दोस्तों प्रोफेशनल डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं, जैसे कि न्यूज़लेटर है, पोस्ट कार्ड है, फ्लायर्स है, इनविटेशंस है, ब्रोशर्स है, या ऐसे ही आप इसकी जो बिल्ट इन टेम्पलेट्स है उनको यूज करते हुए भी दोस्तों यहाँ बहुत सारे अलग-अलग जो है पब्लिशर से रिलेटेड कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं। तो ये भी आपके लिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसी टाइप से दोस्तों नेक्स्ट अपने पास जो है वो अपने पास है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस। एक्सेस क्या होता है? तो दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस का मतलब है बेसिकली आपके डेटाबेस को एक्सेस करना। डेटाबेस, डेटाबेस आपके पास एक ऐसा फीचर होता है जिसके अंदर हम लोग अपनी टेबल्स क्रिएट करते हैं और उन टेबल्स के अंदर दोस्तों हम लोग अपना डेटा स्टोर करते हैं। जैसे कि मैं एज्यूम कर सकता हूं दोस्तों, आपको ऐसा समझाऊं, अगर आप भी चाहें तो ऐसा समझ सकते हैं। जैसे कि दोस्तों एक स्कूल है, उस स्कूल में करीबन 2000, 4000, 5000 स्टूडेंट्स हैं। तो उन सभी स्टूडेंट्स का नाम क्या है, उनका फादर नेम जो है, या उनकी जो स्कॉलर नंबर है, या उनकी डेट ऑफ बर्थ है, उनकी ईमेल एड्रेस है, उनका खुद का एड्रेस है, उनका फ़ोन नंबर है, ये जो इंफॉर्मेशन होती है दोस्तों अपन जहाँ स्टोर करते हैं जिस जगह पे, उसको अपन क्या कहते हैं, डेटाबेस। आप फेसबुक चलाते हैं, आप इंस्टाग्राम चलाते हैं, आप यूट्यूब भी देख रहे हैं, तो दोस्तों ये यूट्यूब के जो वीडियोस है वो कहीं ना कहीं यूट्यूब के डेटाबेस पे स्टोर होते होंगे। डेटाबेस के थ्रू ही हम लोग क्या कर सकते हैं, उस डेटा को इजीली एक्सेस कर सकते हैं। तो आप भी अगर चाहते हैं दोस्तों, आप अपना एक डेटाबेस क्रिएट करना चाहते हैं, उस डेटाबेस में टेबल्स बनाना चाहते हैं, टेबल्स में अपने डेटा को स्टोर करना चाहते हैं, ऐसी बहुत सारी अलग-अलग टाइप की टेबल्स बन सकती है। उन टेबल के बीच में रिलेशन हो सकता है जिसको अपन R D B M S भी कहते हैं। तो यहाँ पर जो है वो आप क्या यूज कर सकते हैं दोस्तों, वो आपके पास है डी बी एम एस या फिर रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ये आप यूज करते हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस क्या है, is an information management tool और रिलेशनल डेटाबेस। बेसिकली आप यहाँ पर जो है एक रिलेशनल डेटाबेस इसके थ्रू बनाते हैं और फिर उसको आप यूज करते हैं। तो इसी टाइप से दोस्तों आपके पास जो है वो नेक्स्ट आता है, वो है आपके पास स्काइप। ये आप जानते हैं दोस्तों, जैसे हम लोग व्हाट्सएप के थ्रू जब किसी को कॉल करते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू वीडियो कॉल कर रहे हैं, तो ये आपके पास अभी का एक अलग ट्रेंड चल रहा है। लेकिन अगर अपन प्रोफेशनली बात करें तो दोस्तों वहां पर जो है वो व्हाट्सएप कॉल नहीं होता है। बिजनेस कॉलिंग की अगर अपन बात करें, जिसमें वीडियो कॉलिंग की बात करें, तो वहां आपके पास जो प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर है वो आपके पास क्या होता है दोस्तों, स्काइप ही है। तो ये भी आपके पास माइक्रोसॉफ्ट का एक टूल है। ये भी आपके पास दोस्तों लाइनक्स पे आप इसको चला सकते हैं, मैक पे चला सकते हैं, विंडोज पे चला सकते हैं, किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे आप इसको चला सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको ये समझ में आ चुका है कि आखिर आपके पास जो है वो आ, कह सकते हैं कि Microsoft Office होता क्या है।
Microsoft Office में और भी आपके पास ऐसे बहुत सारे टूल्स होते हैं जो मोस्टली हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। इसी टाइप से एक और टूल है आपके पास जैसे इन्फोपाथ। तो इन्फोपाथ में क्या हो जाता है दोस्तों कि यहाँ हम लोग जो है वो कंप्लीटली आपके कह सकते हैं जो फॉर्म्स हैं, ठीक है, तो हम लोग कह सकते हैं Microsoft InfoPath is a software application for designing, distributing, filling and submitting electronic forms. तो जो फॉर्म हम लोग बनाते हैं उसको हम लोग स्टोर करना चाह रहे हैं तो आप इसको यूज कर सकते हैं। इस टाइप से अगर अपन देखें तो दोस्तों ऑलमोस्ट सारे के सारे टूल अपन ने डिस्कस कर लिए हैं। आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा कि Microsoft Office क्या होता है। इस Microsoft Office को दोस्तों आपको बहुत अच्छे से जानना जरूरी है, बहुत अच्छे से समझना जरूरी है। Microsoft Office जो है केवल दोस्तों आप, मैं आपको फिर कहूंगा, अगर आप चाहते हैं केवल आपको जॉब स्टार्ट करनी है, सपोज अगर आप जॉब स्टार्ट करना चाहते हैं, आपको जानना चाहते हैं, पर्सनली जानना चाह रहे हैं, प्रोफेशनली जानना चाह रहे हैं, तो दोस्तों Microsoft Office एटलीस्ट आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप किसी भी फील्ड में चले जाइए दोस्तों, अगर आपको computer को यूज करना होता है तो वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट को जानना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। बाकी के भी कुछ टूल्स हैं, बट एटलीस्ट ये जानना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो दोस्तों ये सारे जो टूल्स मैंने आपको बताए, इन सभी टूल्स को हम लोग एक एक करके आगे अपने आने वाले वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। मैं आपको बिल्कुल प्रोफेशनली बताने वाला हूं कि कैसे आप वर्ड को यूज करते हैं, वर्ड में वर्ड के कंपोनेंट्स क्या होते हैं, वर्ड के अंदर कौन-कौन से आपके पास टैब होते हैं। एक एक चीज को दोस्तों, जैसे मैं अगर सिंपल सा कहूँ कट कॉपी पेस्ट कैसे होता है, मैं आपको ये कहना चाहता हूं दोस्तों कि कौन-कौन सी शॉर्टकट्स हैं, जैसे control A, control B, control C, control D, बहुत सारे शॉर्टकट्स एकदम प्रोफेशनली दोस्तों मैं आपको बताऊंगा और सारी की सारी चीजें मैं आपको प्रैक्टिकली अपने computer सिस्टम पे बताने वाला हूं। तो दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.